नमस्कार, मेरा नाम उदित बरसले और आप देख रहे हैं हिंदुस्तान फोकस। इस समय देश में चर्चा है जम्मू कश्मीर के परिसीमन की और आने वाले वहां के चुनाव की। तो एक बेसिक सवाल हम समझना चाह रहे थे कि ये परिसीमन होता क्या है और ये कब कब किया जा सकता है और किसको इसका अधिकार दिया गया है संविधान के हिसाब से। तो हमारे साथ मौजूद हैं विराग गुप्ता जी, जो जाने माने कानून विशेषज्ञ हैं और सुप्रीम कोर्ट के लॉयर हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका शो में।
जी, thank you.
Sir, सबसे पहले ये बताइए कि ये परिसीमन क्या होता है ये?
देखिए, परिसीमन को समझने के लिए लोकतंत्र के तीन बातों को समझना पड़ेगा कि भारत के संविधान में सभी वयस्क लोगों को मताधिकार हासिल है।
जी। जी।
ये बहुत ही प्रोग्रेसिव राइट है जो मध्यकाल में और जब भारत का संविधान बना बहुत सारे विकसित देशों में हासिल नहीं था, महिलाओं को हासिल नहीं था, श्वेत वर्गों को हासिल नहीं था। भारत में सभी को, तो हर वयस्क को एक मताधिकार हासिल है। उसके वोट के आधार पर जो सरकार बनेगी उसमें एक जो विधायिका है, राज्यों में विधानसभा है और केंद्र में संसद है, और उसमें पूरे देश में लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा के सदस्यों की संख्या निर्धारित की गई है वोटरों के अनुसार।
जी।
तो जो वोटरों की पॉपुलेशन है तो उसमें ये कोशिश की गई है कि हर वोटर का जो अधिकार है वो गणितीय दृष्टि से बराबर हो। तो अगर देश में 135 करोड़ लोग हैं तो उन 135 करोड़ लोगों के माध्यम से जो सांसद चुने जा रहे हैं या विधायक चुने जा रहे हैं, ऐसा नहीं हो कि 20 लाख लोग मिलके एक सांसद कहीं बना रहे हो और कहीं पे सिर्फ 5 लाख लोग एक सांसद बना रहे हैं। तो उससे क्या होता है कि जो वोटरों के जो राइट हैं, जो उनकी जो, जो उनका ग्रेड है वो प्रभावित होता है और जो समान मताधिकार है उसका उल्लंघन है। इसके लिए संविधान के अनुच्छेद 81 और 82 में उन दो जगहों पे प्रावधान है और 82 में ये प्रावधान है कि जब भी जनसंख्या का जो जनगणना होगी उसके बाद जो सीटों का परिसीमन होगा, और जनसंख्या की जनगणना के लिए जो नियम है वो नियम है हर 10 साल में जनगणना होगी। इसका मतलब यह है कि हर 10 वर्ष में जो विधानसभा और संसद की सीटें हैं उनका परिसीमन करना चाहिए।
तो जैसे इसमें एक जनरल सवाल है कि परिसीमन कब होगा, क्यों होगा और कैसे होगा, ये कौन तय करता है?
देखिए, उसके लिए जो संसद में जो प्रावधान है उसके तहत एक इसका आयोग बनता है, परिसीमन आयोग बनता है। जैसे इस समय जम्मू कश्मीर में जो अभी चर्चा है उसके लिए सुप्रीम कोर्ट के फार्मर जज जो देसाई हैं उनकी अध्यक्षता में एक आयोग बना है। उसमें जो केंद्रीय चुनाव आयोग हैं उसके एक सदस्य हैं, जो राज्य के चुनाव आयुक्त हैं वो एक हैं, और उसके अलावा 5 अन्य सदस्य हैं।
और इस आयोग की रिपोर्ट के बेसिस पे वो जो आयोग अपनी रिपोर्ट देता है उसके पहले बहुत सारी उसमें कार्रवाई होती है। तो उसमें वो आंकड़े मंगाता है, उसमें वो सुनवाई करता है, दावे आते हैं, उन दावों का निपटारा होता है, उसके बेसिस पे रिपोर्ट बनती है। उस रिपोर्ट को जब स्वीकार किया जाता है तो नई परिसीमाएं बनती हैं और उसके बेसिस पे नए वोटर लिस्ट बनती है। यह पूरी एक संवैधानिक प्रक्रिया है जिसके लिए संविधान के अलावा एक और भी कानून है, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपुल एक्ट, तो उसमें भी प्रावधान दिए गए हैं कि किस तरीके से पूरी प्रक्रिया होगी। और जो संविधान के अनुच्छेद तीन सौ उनतीस के तहत यह प्रावधान है कि ऐसे मसलों पर सामान्यतः किसी अदालत का हस्तक्षेप नहीं होगा और ये जो, जो परिसीमन आयोग है इसकी रिपोर्ट फाइनल होगी। अब अगर हम आज़ादी के बाद से चर्चा करें तो सबसे पहला चुनाव जब हुआ तो उसके लिए उन्नीस सौ इक्यावन में, 1951 में जो जनगणना हुई उसके बेसिस पे 1952 में एक जिसको बोल सकते हैं पहला परिसीमन हुआ। फिर जब दूसरी, उसके बाद फिर क्या हुआ, एक और भी घटनाक्रम हुआ, नए राज्य बने रीऑर्गेनाइजेशन के तहत 1956 में, और उसके बाद 1961 में जो जनगणना हुई उस जनगणना के बेसिस पे 1963 में दूसरा परिसीमन हुआ, ये दूसरा दशक हुआ। उसके बाद 1971 में तीसरे दशक में फिर एक जनगणना हुई, उसके बेसिस पे 1973 में फिर परिसीमन हुआ। अब यहाँ से आकर के चीजों का बिगड़ाव चालू हो जाता है। जिस तरीके से जब इमरजेंसी लगी और उसके बाद चीजें हुई तो परिसीमन की व्यवस्था बिगड़ गई। और 1976 में इमरजेंसी के दौरान इंदिरा गांधी सरकार ने 47 सेकेंड जो बयालीसवां संविधान संशोधन है वो एक संविधान संशोधन किया और उसके तहत उन्होंने ये व्यवस्था किया कि सन 2000 तक कोई परिसीमन नहीं होगा। दो दशकों के लिए उन्होंने परिसीमन की व्यवस्था को संविधान संशोधन के माध्यम से खत्म कर दिया और उसके पीछे उद्देश्य ये बनाया गया था क्योंकि उसी संविधान संशोधन में एक फैमिली प्लानिंग को भी एक अमेंडमेंट में शामिल किया गया था संविधान की सातवीं अनुसूची में कि जनसंख्या नियंत्रण हो, और जनसंख्या नियंत्रण को भी उन्होंने संविधान में शामिल किया। तो उसके तहत ये बोला गया कि अगर लोग अपनी जनसंख्या बढ़ाते जाएंगे तो उनको ज्यादा रिप्रेजेंटेशन मिलेगा, इसलिए वो एक कोई एक, एक फैक्टर नहीं होना चाहिए अपनी जनसंख्या बढ़ाने के लिए। तो उन्होंने ये कानून बनाया कि सन 2000 तक कोई भी परिसीमन नहीं होगा।
अच्छा।
उसके बाद 2002 में एक नया संविधान संशोधन हुआ, एटी फोर्थ अमेंडमेंट आया। उसके तहत यह व्यवस्था की गई कि ये जो पुराना जो संविधान संशोधन था 2000 तक के लिए था, अब इस व्यवस्था को 2026 तक लागू कर दिया जाए।
इसका मतलब 1971 की जनगणना जनगणना के बेसिस पे जो परिसीमन हुआ, वो परिसीमन अब दोबारा अभी तक नहीं हुआ और 2026 तक हो भी नहीं सकता। अब 2026 के बाद जब अगली जनगणना होगी, वो जनगणना होगी 2031 में, क्योंकि 2021 की जनगणना अभी कोरोना की वजह से नहीं हो पाई। तो 2031 की जब जनगणना होगी तो जो अगर सही सिस्टम सब बना तो 2031 की जनगणना के बेसिस पर एक नया परिसीमन होगा। अगर हम इसको देखें तो सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट से मिलाकर के देखें, इसीलिए नया सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट लाया जा रहा है संसद भवन, क्योंकि जो अभी सांसदों की संख्या लोकसभा में 543 है, वो लगभग हो जाएगी 900 और जो राज्यसभा की सांसदों की संख्या लगभग है 245, वो लगभग हो जाएगी तीन सौ चौरासी के आसपास।
जी।
तो इतने जो सांसद बढ़ जाएंगे, इतनी आबादी जो बढ़ जाएगी, उनके लिए नई संसद चाहिए, इसके लिए सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट इसके अनुसार लाया जा रहा है।
जैसे अपन हमें जम्मू कश्मीर की बात करें तो अभी का सिनेरियो क्या है वहां परिसीमन का, अभी क्या स्थिति है वहां पे?
देखिए, जम्मू कश्मीर में जो विधानसभा है उसमें वहाँ के सदस्यों के लिए तीन बार परिसीमन, परिसीमन हो चुका है। एक बार 1963 में, एक बार 1973 में और एक बार 1995 में। जो 1995 में परिसीमन हुआ था वो संभवतः उन्नीस सौ इक्यासी की जनगणना के अनुसार हुआ था।
जी।
उसके बाद जब 2001 की जनगणना के बेसिस पे देश की, क्योंकि जो संविधान संशोधन हुआ था वो संसद के लिए था, लेकिन राज्यों की जब परिसीमन की बारी आई तो जम्मू कश्मीर में उन्होंने एक कानून बनाया, वहाँ के रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपुल एक्ट है वहाँ का 1957 का, केंद्र सरकार का कानून है 1951 का। उस कानून में उन्होंने संशोधन करके बोला कि ये परिसीमन 2026 तक नहीं होगा। उसको चुनौती दी गई नेशनल पैंथर्स पार्टी के नेताओं ने सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि संविधान के तहत ऐसे मामलों का फैसला अदालत में नहीं हो सकता है और 2012 के आसपास वो याचिका निरस्त हो गई। तो जम्मू कश्मीर में अब जो क्या हुआ, दो बदलाव हुए।
जी।
पहला बदलाव ये हुआ कि अनुच्छेद 370 की निरस्त होने के बाद जो वहां पर एक नया यूनियन टेरिटरी बना, तो उसमें लद्दाख में तो विधानसभा है ही नहीं है, जम्मू और कश्मीर दो जगहों पे विधानसभा है और वो यूनियन टेरिटरी है और उस यूनियन टेरिटरी में अब केंद्र सरकार के कानून लागू होते हैं। तो जम्मू कश्मीर में पुराना संविधान खुद का था और पुराना रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपुल एक्ट खुद का था, तो अब वहां पर भारत का संविधान लागू होगा और भारत का रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपुल एक्ट के नियम लागू होंगे। उसके तहत जो उस कानून में सरकार ने दो व्यवस्था की, उसमें एक व्यवस्था तो ये की, उन्होंने बोला कि सात हम विधायकों की संख्या और बढ़ाते हैं, तो 107 से उन्होंने उसको 114 कर दिया। और जो दूसरा उन्होंने काम ये किया, उसको उन्होंने बोला कि यहाँ पर अब एक जियोग्राफिकल एरिया के बेसिस पे भी परिसीमन की व्यवस्था होगी।
उसकी वजह से पूरी दिक्कतें हो रही हैं, क्योंकि जम्मू-कश्मीर में थोड़ी स्थिति ऐसी है कि जम्मू के पास जियोग्राफिकल एरिया है बासठ परसेंट, सिक्सटी टू परसेंट, और वहाँ पे जो आबादी है वो चवालीस परसेंट है, और कश्मीर के पास जो जियोग्राफिकल एरिया है वो थर्टी एट परसेंट है और आबादी फिफ्टी एट परसेंट है।
अच्छा जी।
तो दोनों का रेशनलाइजेशन कैसे हो, इन पूरी सारी चीजों में भी ये जो परिसीमन आयोग जो पिछले साल गठित किया गया था उसको एक साल के भीतर अपनी रिपोर्ट देनी थी, लेकिन उसको एक साल का एक्सटेंशन दे दिया गया क्योंकि कोरोना और लॉकडाउन की वजह से वो आयोग अपनी पूरी कार्रवाई नहीं कर सका।
ओ हो हो हो। हम्म हम्म अच्छा, तो जैसे अगर हम बात करें परिसीमन के बाद की, तो जम्मू-कश्मीर में क्या बदलाव देखे जा सकते हैं अब जो संभावित हो सकते हैं?
नहीं, जम्मू कश्मीर में देखिए परिसीमन में दो तरह की व्यवस्थाएं बनती हैं। पहली व्यवस्था तो ये बनती है कि सीटों की संख्या कम ज़्यादा हो, और दूसरा ये बनता है कि ज्योग्राफिकल उनका रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ सीट्स हो। अब रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ सीट्स में जो पॉलिटिकल जो कॉम्बिनेशंस हैं वो बनते बिगड़ते हैं।
जी।
जम्मू-कश्मीर में दो और बड़े फैक्टर्स हैं जो परिसीमन को प्रभावित करेंगे। पहला, वहाँ पे बड़ी आबादी खाना बदोश की है, तो उस खाना बदोश की आबादी को कहाँ पर कैसे एडजस्ट किया जाता है, कैसे काउंट किया जाता है।
जी।
दूसरा, एस सी एस टी की आबादी को, तो एस सी एस टी की जो आबादी है उसके अनुसार अगर वहाँ पर रिजर्वेशन उनका जो किया जाएगा, उस रिजर्वेशन से भी एक अलग किस्म की हलचल होगी।
जी।
अब उसमें जो एक कानूनी फैक्टर ये है कि जो जम्मू-कश्मीर जो रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट है 2019 का, उस कानून के तहत ही ये सारी विधानसभाएं बनाई गई, उस कानून के तहत ही सारे परिसीमन होंगे और आगे चुनाव होंगे। उसको चुनौती दी गई है सुप्रीम कोर्ट में, धारा अनुच्छेद 370 को भी खत्म करने की, नए राज्यों को बनाने की, यूनियन टेरिटरी बनाने की। सुप्रीम कोर्ट में उन मामलों को चुनौती है। और जो दो उन, एक ये भी कहने की बात आ रही है कि अगर 2026 तक परिसीमन नहीं हो सकता है केंद्र में, तो फिर जम्मू-कश्मीर में परिसीमन कैसे होगा, और अगर परिसीमन होगा तो उसमें कौन सी जनगणना को आधार माना जाएगा, क्योंकि 2021 की जनगणना तो अभी हुई नहीं है, तो क्या 2011 के जनगणना के बेसिस पे नया परिसीमन होगा, क्योंकि जो नया कानून बना है उसके अनुसार 2011 की जनगणना के अनुसार ही वहां पर ये परिसीमन होगा।
जी।
तो इन सारे फैक्टर्स में बहुत सारे कानूनी और संवैधानिक बिंदु हैं जिन पर उलझने हैं, जिन पर हो सकता है कि आगे चलकर न्यायिक विवाद भी पैदा हों।
जैसे अपन आखिरी में इस तो चलो संवैधानिक बात हो गई, अगर इसको पॉलिटिकल नजरिए से देखना चाहें तो इस परिसीमन के क्या मायने हो सकते हैं?
नहीं, देखिए, पॉलिटिकल तरीके से इस परिसीमन के मायने ये हो सकते हैं कि अगर इस परिसीमन की व्यवस्था में, चूंकि जो परिसीमन आयोग है उस आयोग में नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता भी शामिल हैं और परिसीमन आयोग की जो रिपोर्ट होती है उस रिपोर्ट में जो मेजॉरिटी मेंबर्स का व्यू होता है उसके अनुसार उसकी मान्यता मिल जाती है।
जी।
तो पहला, सबसे पहला तो बिंदु यही आएगा कि क्या परिसीमन आयोग सर्वसम्मति से होगा कि वो परिसीमन आयोग असहमति से होगा। दूसरा बिंदु यह आएगा कि इसको अदालत में सहमति मिलती है कि नहीं मिलती है। तीसरा बिंदु यह आएगा कि नई वोटर लिस्ट और नए सीटों के आधार पर जो नए चुनाव होंगे उन चुनावों को अगर परिसीमन की व्यवस्था नेताओं ने स्वीकार नहीं किया और चुनावों की उन्होंने भागीदारी नहीं की तो जो लोकतांत्रिक प्रक्रिया को बहाल करने की कोशिश है उसको धक्का लगेगा।
कि परिसीमन जब होगा तो इसका प्रोसेस क्या होगा? जैसे एक आम आदमी समझ समझना चाहता है कि जैसे 370 जब हटा था तो राज्यसभा में बहस हुई थी, लोकसभा में बात हुई थी, क्या ऐसी कोई प्रोसेस भी होती है क्या परिसीमन के बाद?
नहीं, परिसीमन के देखिए, परिसीमन का प्रोसेस ऐसे चालू हुआ था कि पिछले वर्ष मार्च 2020 में परिसीमन आयोग का गठन हुआ। परिसीमन आयोग के गठन के बाद उन्होंने राज्य सरकार के अधिकारियों से अनेक प्रकार की जानकारियां मांगी। अब उन जानकारियों को एकत्र करके वो अपना आकलन कर रहे हैं और एक ड्राफ्ट रिपोर्ट जारी करेंगे। उस ड्राफ्ट रिपोर्ट पे नेताओं से, आम जनता से और लोगों से वो उसमें अपनी राय मांगेंगे और उस राय में दावा आएगा, लोगों के क्लेम्स आएंगे, काउंटर क्लेम्स आएंगे और उसके बाद जन सुनवाई होगी। जन सुनवाई के बाद परिसीमन आयोग की रिपोर्ट को एक ड्राफ्ट रिपोर्ट फाइनल किया जाएगा, फिर उसको फाइनल रिपोर्ट दिया जाएगा और उसके बेसिस पे फिर उसको नोटिफाई किया जाएगा। उसको नोटिफाई करने के बाद एक नई वोटर लिस्ट बनेगी और उस नई वोटर लिस्ट के बेसिस पे जो नई विधानसभा के जो क्षेत्र बने हैं उन विधानसभा क्षेत्रों के लिए चुनाव आयोग चुनाव की अधिसूचना जारी करेगा।
तो बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने तमाम जानकारी हम तक पहुंचाई। हम फिर आपसे कनेक्ट होंगे किसी विषय के साथ में। Thank you sir, thank you so much. तो हिंदुस्तान फोकस में फिलहाल इतना ही, हम फिर हाजिर होंगे नए विषय के साथ। तब तक आप देखते रहिए Live Hindustan.